हेलो प्यारे बच्चों, आप सब कैसे हैं? I hope all of you are awesome. जैसे कि आप देख रहे हैं, देखो ये क्या, अगर आप ये देख रहे हैं तो मतलब आपको तो कहीं ना कहीं थोड़ा बहुत आइडिया होगा कि कौन सी क्लास की बुक है ये। सिक्स क्लास की बुक है, हनी स्केल करके एक इंग्लिश की बुक है, उसका उसका चैप्टर है। इसका फर्स्ट पार्ट अपलोड करा था तो आप उसका उसे भी देख सकते हैं अगर इसको फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो। ये और वो फर्स्ट पार्ट यहाँ तक कवर हो गया था, अब यहाँ से हम स्टार्ट कर रहे हैं। ओके, ये आगे वैसे भी मैं प्रोसीड आपके लिए ही कर रही थी ताकि ये चैप्टर कंप्लीट हो, आप पूरा प्रॉपर तरीके से पूरा चैप्टर समझ पाएँ। ओके, अगर आपको ऐसे ही कुछ और भी चाहिए तो आप आ, बता सकते हैं अगर आप फर्स्ट टाइम देख रहे हैं तो। ओके, हम्म, चलो फिर स्टार्ट करते हैं। अंकल आस्क्ड मी, देखो यहाँ इसमें फर्स्ट पार्ट में हमने यहाँ तक करा था, क्या करा था, चलो एक बार और रिपीट कर दो, फिर यहाँ से जल्दी से स्टार्ट करते हैं। Uncle took me to the fairs, भैया who worked for us at home came with us. There was a big crowd at the fair. Uncle was leading us through the crowd. When he met a when he met a few of them, few of his friends, they wanted him to spend some time with them. तो यहाँ पे कि भाई जो अंकल, वो जो अंकल थे, इनके अंकल इनको पूरे उसमें मेले में घुमा रहे थे, ठीक है। अंकल आगे आगे चल रहे थे, ये बच्चे सारे पीछे पीछे चल रहे थे। फिर वहीं पर रास्ते में क्या हुआ कि जब जा रहे थे तो जो अंकल हैं, अंकल के फ्रेंड, कुछ फ्रेंड मिल गए उन्हें रास्ते में वहीं पर, और फिर फ्रेंड्स वगैरह उससे उनसे बोलने लगे अंकल से कि हमारे साथ टाइम स्पेंड करो या थोड़ी देर टाइम रुको रुको, हाँ तो ऐसा कुछ समझ रहे हो। फिर अंकल आस्क्ड मी, फिर उसके बाद क्या हुआ, uncle asked me whether whether I would like to like to look around the fair with भैया टिल ही कम बैक। मतलब क्या हुआ, देखो अभी आस्क्ड मतलब पूछते हैं या कहते हैं, ठीक है। इसका वैसे तो वैसे प्रॉपर मीनिंग देखें तो उसका पूछना होता है, बट यहाँ पे कहीं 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 पर भी मतलब हर जगह, हर जगह नहीं मतलब कहीं कहीं पर हम इसका मतलब ये भी देखते हैं कि कहना। Okay, uncle asked me whether I would like to look around the fair. तो जो अंकल हैं वो मुझसे पूछते हैं कि क्या मैं, मुझे अच्छा लगेगा कि भैया के साथ भैया के साथ मिलकर मैं पूरे फेयर पूरे फेयर को मतलब पूरे मेले को घूमूं, और टिल ही केम बैक, जब तक वो नहीं आते, जब तक वो भैया के साथ पूरा मेला घूमे। ऐसा उसके अंकल उससे बोलते हैं कि जब तक मैं मैं आता हूँ, थोड़ी देर में वापस आता हूँ, जब तक तुम भैया के साथ मेला घूमो। I was happy to do that. ये सुनकर या ये ये जब बात ये उसने सुनी तो वो बहुत ज़्यादा खुश था, ठीक है, ये सब करके कि भाई अब मैं भैया के साथ घूमूंगा, अंकल नहीं होंगे, तो ये सुनकर वो बहुत ज़्यादा खुश होता है। अंकल वार्न हिम, लेकिन अंकल ने उससे उसे चेतावनी दी।
यहाँ पे वॉर्न मतलब वॉर्न करना, वार्निंग देना, ठीक है। वो वार्निंग, ये वॉर्न की सेकंड फॉर्म होती है वॉर्न करना, मतलब चेतावनी दी थी। क्या चेतावनी दी? नेदर टू बाय एनीथिंग, कुछ भी नहीं खरीदना, और not to go too far out while he was away, और ना ही ज़्यादा दूर जाना है, जहाँ पर वो अभी हैं उससे ज़्यादा दूर तक, ज़्यादा दूर इधर उधर नहीं जाना, ना तो कुछ खरीदना है ना ही इधर उधर जाना है। टू फार मतलब फार का मीनिंग इधर भी बताया था, फार मतलब होता है दूर, टू मतलब बहुत ज़्यादा दूर नहीं जाना, ओके, जब तक वो यहाँ पर वापस नहीं आ जाते। आई प्रॉमिस्ड, देखो यहाँ पे जहाँ पे भी आई आई यूज़ हो रहा है ना, आई किसके लिए यूज़ हो रहा है? आई यूज़ हो रहा है इस चैप्टर जो वो इस चैप्टर का जो राइटर है या जिसने वो ये चैप्टर लिखा है या वो अपने बारे में बात कर रहा है ना, तो तब वो आई यूज़ कर रहा है। आई मतलब होता है मैं, तो यहाँ पे सिंपल सा क्या मतलब लिखेगा, आई प्रॉमिस्ड, मैंने क्या करा, मैंने वादा करा दैट कि I would wait for him, मैं उसका इंतज़ार, मैं आपका इंत-, मतलब उसने क्या करा, वादा करा कि मैं आपका इंतज़ार करूँगा जब तक आप नहीं आओगे, जब तक मैं ज़्यादा दूर नहीं जाऊँगा या पैसे वैसे से कुछ चीज़ नहीं खरीदूँगा, ऐसा कुछ, ठीक है। फोर्थ पॉइंट स्टार्ट होता है क्या, भैया एंड आई, वो यहाँ पे ये जो राइटर हैं ये खुद ही बोल रहे हैं कि भैया है जो और मैं, भैया और मैं क्या करें, वेंट, वेंट गो सुना है आपने, गो मतलब जाना, ये गो की सेकंड फॉर्म होती है went, W E N T went, और थर्ड फॉर्म होती है gone, go went gone, okay. तो ये सेकंड फॉर्म यूज़ करिए, मतलब था में मतलब निकालो इसका। भैया and I went from shop to shop, shops होती है ना, कोई भी चीज़ हो सकती है ना, मतलब कोई भी चीज़ की शॉप हो सकती है। तो जो भैया हैं और मैं कहाँ गए, शॉप टू शॉप गए, एक दुकान से दूसरी दुकान में, दूसरी से तीसरी में, ऐसे दुकानों में घूम रहे थे। देयर वर मैनी थिंग्स, वहाँ पर बहुत सारी चीज़ें थी। I would have, I would have like to buy, मुझे चीज़ें खरीदनी थी। ये जो राइटर हैं ये चाहते थे चीज़ें खरीदना कि वो ख़रीदें, चीज़ें खरीदें, बट लेकिन I waited for uncle to return, लेकिन वो इंतज़ार कर रहे थे जब तक अंकल ना आ जाए, जब तक उन्हें कुछ भी नहीं खरीदना, जब तक वो इंतज़ार कर रहे थे जब तक अंकल ना आ जाए, तो उन्होंने कुछ नहीं खरीदा, ठीक है। आई वाले जो हैं, जो ये बोल रहा है आई आई खुद के लिए जो यूज़ कर रहा है उन्होंने, ठीक है। देन फिर क्या हुआ, देन मतलब होता है फिर, we came to what was called the lucky shop, फिर हम कहाँ गए, वी देन वी केम, फिर हम आए, कहाँ पे आए, to what was called the lucky shop, जिसको हम उस दुकान पर पहुँचे जिसको लकी शॉप बोला जाता था। उस दुकान का क्या नाम था, लकी शॉप करके नाम था, उस दुकान में ये पहुँचे, ठीक है। The shopkeeper was neither young nor old, जो शॉपकीपर था, शॉपकीपर मतलब दुकानदार, दुकानदार क्या था, देखो दुकान का नाम क्या है, लकी शॉप। जो दुकानदार था ना तो वो ज़्यादा यंग था, ना तो बहुत ज़्यादा जवान था और ना ही बूढ़ा था, मतलब बीच की एज का जो होता है, देखो ना तो देखो जवान में वैसे आ जाते हैं मतलब बहुत ज़्यादा बूढ़ा भी नहीं था मतलब ये पैंतीस फोर्टी वोर्टी के करीब था। पैंतीस से लेके पच, पैंतीस से पचास के बीच मतलब तीस से पचास के बीच की उम्र का था। ज़्यादा ना तो जवान था, ना ही ज़्यादा बूढ़ा था। Okay? Hmm. He was a middle middle age man. Middle वो क्या हो गया? मिडल एज मतलब बीच की उम्र का, मध्य आयु का व्यक्ति था। Okay he seemed neither too small smart nor too lazy. अब यहाँ पे थोड़ी सी बात उसके बारे में, उस शॉपकीपर के बारे में कह रहे हैं कि वो ना तो ज़्यादा जवान था, ना ही ज़्यादा बूढ़ा था, वो बीच की एज का था और ना ही ज़्यादा स्मार्ट लग रहा था, मतलब स्मार्ट मतलब बहुत ज़्यादा स्मार्ट भी नहीं लग रहा था और ना ही बहुत ज़्यादा लेजी सा लग रहा था, आलसी वालसी लग रहा था, ठीक है। He wanted everybody to try their lucks, लेकिन वो चाह रहा था, जो दुकानदार है, दुकानदार चाहता था, क्या चाहता था कि सारे के सारे लोग क्या करें, अपना लक ट्राई करें। लक मतलब अपना भाग्य ट्राई करें, मतलब वो जो भी चीज़ें वो करवा रहा था करें और जिसके भाग्य में होगा वो उसे चीज़ें मिल जाएंगी, ऐसा कुछ, ठीक है, ऐसा लक ट्राई करवा रहा था वो। There were there were discs on the table, there were discs on the table with numbers from one to ten facing down. वहाँ पे क्या थे, डिस्क वगैरह थी, कुछ चीज़ें थी टेबल के ऊपर और वो उसमें क्या लिखा हुआ था, वन से लेके टेन तक लिखा हुआ था, वन से लेके टेन तक कुछ चीज़ें लिखी हुई थी, फेसिंग वगैरह थी और जो मतलब एक दो तीन चार ऐसे करके चीज़ें लिखी हुई थी, मतलब ऐसे सर्कल में कुछ चीज़ें हैं, मतलब यहाँ पे वन टू ऐसे सर्कल में बहुत सारी चीज़ें हैं, लड्डू जैसे हैं, लड्डू नहीं मतलब छोटे छोटे कार्ड्स हैं, इस साइड वन टू थ्री लिखा है और पीछे साइड कुछ तस्वीरें बनी हुई हैं और जो भी नंबर उन्हें उठाना होता है, नंबर के पीछे जो चीज़ है वैसा कुछ चीज़ चल रहा था यहाँ पे, ठीक है। तो यहाँ पे कितने नंबर्स की थी, वन से लेके टेन तक के नंबर की थी। You all sorry all you had to do was to pay fifty पैसे, सबको क्या करना होगा, पचास पैसे देने पड़ते हैं, मतलब देने पड़ेंगे। पिकअप एनी सिक्स डिशेज, छः के छः जो छः डिशेज हैं उनको वापस उठाने के लिए। Add up the numbers on the disc, और जो डिस्क है उसमें नंबर ऐड करके एंड फाइंड द टोटल, सबको टोटल निकाल कर the article marked with that number was yours. मतलब सिंपली क्या कह रहे हैं यहाँ पे, देखो आप यहाँ पे देखिए, ये आप देख रहे हैं ना यहाँ पे ये ये फ़ोटो आप देखो ध्यान से, ये फ़ोटो, तो यहाँ पे कह रहा है कि ये कितने मतलब वन से लेके टेन तक नंबर की ऐसे ऐसे डिब्बे भी, ऐसे डिस्क ही हैं वहाँ पे रखी हुई है टेबल के ऊपर। तो यहाँ पे कह रहा है कि फिफ्टी पैसे पे करो, फिफ्टी पैसे देने के बाद आपको क्या चांस मिलेगा कि आप छः छः डिस्क लेकर उन सबको काउंट कर कर उनके, उनमें जो नंबर्स वगैरह लिखा हुआ है, जो भी चीज़ें लिखी हुई हैं, उनको नंबर्स को काउंट वाउंट करके फिर जो टोटल नंबर बैठेगा उस नंबर पर, उस टोटल नंबर पर जितने कोई सी भी चीज़, इनमें से कोई सी जो चीज़ डिक्लेयर करी होगी कि भाई फिफ्टी नंबर्स को ये फिफ्टी नंबर आया तो ये चीज़ मिलेगी, फिफ्टी ट्वेंटी नंबर आया तो ये चीज़ मिलेगी, ऐसी चीज़, तो आपको वो चीज़ मिल जाएगी। ठीक है, समझ रहे हो ना? तो वहाँ पे यही बोलने की कोशिश कर रहा है। And add up the numbers on the disc और then find the total. और फिर आर्टिकल मार्क, आर्टिकल यहाँ पे देखो, वहाँ पे हमने गुड्स भी देखा था, समझ रहे हो, सामान होते हैं। सामानों को वैसे नॉर्मली जो वर्ड यूज़ करा जाता है, सिंपल जो कॉमन वर्ड में थिंग यूज़ करा जाता है, थिंग्स होती हैं, थिंग्स, हाँ, लॉट्स ऑफ थिंग्स, बहुत सारी चीज़ें, थिंग्स होता है। लेकिन अभी हमने क्या करा, गुड्स, गुड्स पढ़ा ना जो स्टार्टिंग का पेज था, तो गुड्स का मतलब भी चीज़ें ही होता है, सामान होता है। और यहाँ पे आर्टिकल लिखा हुआ है, आर्टिकल का मतलब भी सामान होता है। और यहाँ पे वो वाला आर्टिकल मत समझना, ग्रामर का आर्टिकल्स जो होते हैं ए एन दा वाले, वो आर्टिकल नहीं है। यहाँ पे आर्टिकल का मतलब है सामान। The article marked with that number was yours. और उस आर्टिकल मतलब द आर्टिकल मार्क्ड, आर्टिकल मतलब जो भी सामान उस नंबर के लिए डिक्लेयर करा होगा कि भाई इस ये नंबर आया तो आपको ये सामान मिलेगा, तो वो आपका हो जाएगा। यहाँ पे ये कह रहा है, ठीक है। तो यहाँ पर आर्टिकल का मतलब भी सामान है, ये वाले आर्टिकल का मतलब, ओके। हाँ, fifth point, an old man paid fifty पैसे, एक बूढ़ा आदमी था उसने पचास पैसे पे करे दिए, एंड सेलेक्टेड सिक्स डिशेज, और छः डिश क्या करी, सेलेक्ट करी, चुनी। He added, he added up the numbers on them and found the total was 15. He was given to the article marked 15, which was a beautiful clock. But the old man did not want to want a clock. The shopkeeper obliged him by buying it back for fifteen rupees. 15 rupees. The old man went away very pleased. तो क्या था इसमें कि वो जो बूढ़ा आदमी था, उन्होंने उनके जब उसने ये डिस्क वगैरह ऐड वैड करी तो फिफ्टी नंबर बना, और फिफ्टी नंबर बना तो उस फिफ्टी नंबर के लिए कौन सी चीज़, एक घड़ी थी, ठीक है। क्या एक सुंदर सी घड़ी थी, वो सुंदर सी घड़ी इंडिकेट करी गई थी कि भाई फिफ्टी नंबर आया तो फिफ्टी नंबर आने वाले को वो घड़ी मिलेगी। लेकिन जब सारा ऐड वैड करा गया तो वो जो बूढ़े आदमी थे, ओल्ड मैन थे, उनको फिफ उनको घड़ी चाहिए ही नहीं थी। लेकिन फिर घड़ी चाहिए नहीं थी, अब फिफ्टी नंबर आया, अब उनको घड़ी वापस घड़ी मिलनी थी।
फिर वो कह रहे, बूढ़े आदमी थे, वो शॉपकीपर से कहते हैं कि मुझे ये घड़ी नहीं चाहिए। तो शॉपकीपर क्या बोलता है कि अगर आपको ये घड़ी, मेरी ही घड़ी है, अगर तुम्हा, तुम्हें, तुम्हारे ड्रॉ में निकल गई है, अगर वो तुम्हें, मुझे वापस भी करनी है तो पंद्रह रुपये मुझे पे करने पड़ेंगे। मतलब मेरी ही चीज़ को मुझे वापस करने के लिए तुम्हें पंद्रह रुपये देने पड़ेंगे जब मैं उसको वापस लूँगा। तो वो जो बूढ़ा आदमी होता है वो चला जाता है चुपचाप, है ना। फिर क्या होता है, then a boy, लेकिन फिर एक लड़का क्या होता है, a little older than me, my I sorry, मेरे से थोड़ा सा बड़ा, मेरे से थोड़ा सा बड़ा एक लड़का आता है। ट्राइड his luck, अपना भाग्य ट्राइड करता है, कुछ अपनाता है, मतलब आजमाता है, हाँ आजमा के देखता है, अपना लक आजमा के देखता है। ही गॉट, देखो लक मतलब भाग्य, ही गॉट, गॉट मतलब उसे मिलता है, ही गॉट अ गॉट, गॉट मतलब होता है प्राप्त करना, गेट, गेट होती है सेकंड फर्स्ट फॉर्म इसकी, गॉट गॉट ऐसे करके, ठीक है। तो ही गॉट अ कॉम्ब, उसे क्या मिलता है, कंघा मिलता है, वर्थ ही ट्वेंटी फाइव पैसे, ट्वेंटी फाइव पैसे का एक कंघा उसे मिलता है, ठीक है। The shopkeeper looked neither happy nor sad, जो शॉपकीपर था, जो दुकान वाला था, ना तो वो खुश नज़र आ रहा था, ना ही वो दुखी नज़र आ रहा था, ठीक है। ही now got a, हाँ ठीक है, he bought the comb from the boy for twenty five पैसे। और हाँ बेटे एक मिनट और, जैसे हाँ अभी ये यहाँ पे पैसे का आया ना, तो देखो ये एक लाइन का वो थोड़ा सा दिखा कि क्या, देखो यहाँ पे the shopkeeper obliged him by buying it back for fifteen rupees, the old man went away. मतलब देखो वो जो बूढ़ा आदमी था, बूढ़े आदमी को क्या, बूढ़े आदमी का उसे क्लॉक नहीं चाहिए थी, तो क्लॉक को उस शॉपकीपर में पंद्रह रुपए में ख़रीदा, ठीक है, पंद्रह रुपए में उस बूढ़े आदमी से ख़रीद लिया, मतलब पंद्रह रुपए उसको दे दिए, किसको, बूढ़े आदमी को, और वो अपनी जो क्लॉक थी, उसकी जो क्लॉक थी उसको वापस ले लिया, ताकि, क्योंकि उसको बूढ़े आदमी को नहीं चाहिए थी, अगर चाहिए होती तो वो ले जाता। तो फिफ्टी रुपये से उस बूढ़े आदमी से शॉपकीपर ने खरीद ली थी, इसलिए वो जो बूढ़ा आदमी था वो खुशी खुशी चला गया। तो यहाँ पर भी यही हुआ, क्या हुआ कि ये जो लड़का था, लड़के को क्या मिला, कंघा मिला, कॉम्ब मिला, ही बॉट द, मतलब उसे कॉम्ब मिला। और फिर अच्छा, the shopkeeper looked neither happy nor sad, वो ना तो खुश नज़र आ रहा था ना ही दुखी नज़र आ रहा था। He bought the comb from the boy, वो खरीदता है, क्या खरीदता है, कॉम्ब को खरीद लेता है, आ, कितने, किससे, लड़के से, ट्वेंटी फाइव रुपये का वापस से वो खरीद लेता है, क्योंकि शायद बच्चे को, वो लड़के को कॉम्ब नहीं चाहिए होएगा, तो ट्वेंटी फाइव में वो वापस शॉपकीपर खरीद लेता है उसको, कंघे को, ठीक है। The boy tried his luck three times, अगेन सॉरी अगेन क्या करता है, जो वो लड़का होता है लड़का होता है वो तीन बार तीन बार अपना लक ट्राई करता है, तीन बार चीज़ें करता है, तीन बार मतलब तीन टिकट्स ले ली या तीन मतलब तिगुने पैसे देकर वो तीन बार चीज़ें कर करके देखता है। He now got a fountain pen worth worth three rupees, तीन रुपये का अब उसे पेन, अब की बार क्या जीतता है वो, अब की बार क्या मिलता है उसे, पेन मिलता है, तीन रुपये का पेन होता है वो, ठीक है। Then he tried to third time, जब वो थर्ड टाइम ट्राई करता है and got a wrist watch worth twenty five rupees, फिर पच्चीस रुपये की वो घड़ी जीतता है जो हाथ में पहनने वाली होती है। फिर when he tried again he got a table lamp, जब उसने दोबारा फिर दोबारा तैयार वो ट्राई करा तो उसे क्या मिलती है, टेबल लैम्प होती है, टेबल पे रख के वो लाइटें होती हैं ना, कभी आपने या तो आपके पास आपके घर में हो सकती है, और जैसे बेड होता है, बेड के साइड में लाइट्स होती हैं ना छोटी छोटी, ऐसे स्टैंड लाइट होती है, स्टैंड करके उसे जला दिया जाता है, तो वो वाली लाइट की बात कर रहे हैं। टेबल लैम्प फिर उसे मिलती है, worth more than ten rupees की होती है वो, ठीक है, कितने रुपीज़ की होती है, टेन रुपीज़ की। द बॉय वॉज हैप्पी, जो लड़का था वो बहुत खुश था, and went away with a smile, खुशी खुशी वो चला जाता है, and a good deal of cash, और मतलब वही वो आराम से खुशी खुशी चला जाता है कि गुड डील ऑफ कैश मतलब होता है कि जो भी पैसे वैसे जो उसने कैश होता है ना, कैश पैसे वैसे अपने लेकर सही सलामत से चला जाता है, मतलब वो संतुष्ट होता है कि उसने जो पैसे खर्च करे वो ठीक हो गया वो सब। I wanted to try my luck too, जो ये राइटर है, writer also want to try his luck, है ना, वो खुद भी अपना लक ट्राई करना चाहते थे, चाहता था, वो बच्चा था, बच्चा ही है ना अभी यहाँ पे। आई लुक्ड एट भैया, मैंने भैया की तरफ देखा, बच्चा अब बात कर रहा है, अप, अब खुद अपने बारे में बता रहा है, ठीक है। अभी तक वो दो लोगों के बारे में बता रहा था, किसके, बूढ़े अंकल के बारे में और एक लड़के के बारे में। अब वो अपने बारे में कह रहा है कि मुझे भी ट्राई करना था, ठीक है। मैंने भैया की तरफ देखा, ही इंकरेज्ड मी, उन्होंने भी कहा कि हाँ, वो मतलब उत्साहित करा कि प्रोत्साहित करा कि हाँ खेलना चाहिए। आई पेड फिफ्टी पैसे, मैंने फिफ्टी पैसे पे करे, मतलब दिए उसे, किसको दिए, उनको जो शॉपकीपर वाले थे। एंड टुक सिक्स डिशेज, और छः डिशेज उठाई। My luck was not too good, जो उसका वो कहते हैं कि उसका जो भाग्य था वो बहुत ज़्यादा अच्छा नहीं था। आई गॉट टू पेंसिल, सिर्फ उसे कितनी मिली, दो, दो पेंसिल ही मिली। The shopkeeper bought them from me four third four twenty five पैसे।
लेकिन वो जो शॉपकीपर है, शॉपकीपर पच्चीस रुपये में मुझसे ख़रीद लेते हैं उन पेंसिल्स को। आई ट्राइड अगेन, मैंने दोबारा ट्राई करा। This time I got a bottle of ink. Ink की बॉटल होती है जो पेन में स्याही होती है, हाँ वो वो प्राप्त करते हैं, वो मिल जाती है उन्हें। Also of the little little value, और वो वो भी बहुत कम पैसे की होती है। The shopkeeper bought that too for twenty five paise, twenty five पैसे की वो बॉटल को भी वो ले लेता है जो शॉपकीपर होता है। I took a chance for the third time, तीसरी टाइम भी उसे चांस मिलता है। Still luck was not with me, उस टाइम पर भी, फिर थर्ड टाइम पर भी ज़्यादा कुछ होता नहीं है, क्योंकि देखो he was wishing to win a big prize. वो क्या कर रहा था, मतलब वो कहते हैं वो आशा कर रहा था कि उसे बड़ा प्राइज़ मिले, लेकिन क्या I had hope of winning a big prize, वो आशा कर रहे थे कि उसे, आशा कर रहा था कि उसे बड़ा सा प्राइज़ मिले, बड़ा सा कोई तोहफा मिल जाए। And continue to try my luck again and again, वो बार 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 उसको खेलता रहा। पेइंग फिफ्टी पैसे ईच टाइम, हर बार फिफ्टी पैसे वो पे कर करके। But but every time I got a trifle, मतलब उसको हर बार वो ही मिला कि हर बार वो छोटी छोटी चीज़ें उसको मिल जाती, बड़ी कोई प्राइज़ मिला ही नहीं, तो हर बार उसे निराशा हाथ लगी एक तरीके से वो। एट लास्ट अंत में I was left with only twenty five paise. फिर लास्ट में जब वहाँ से वो चल दिए पच्चीस रुपये में ही वो वहाँ से चल दिए, पच्चीस रुपये की जो चीज़ थी, पच्चीस का था वो वही लेकर वहाँ से चल दिए। Again the shopkeeper showed his kindness, फिर दोबारा से जो शॉपकीपर थे, शॉपकीपर अपने अपने दयालुपन को दिखाता है। He said, वह कहते हैं, I could either pay, I could either play, मैं खेल सकता हूँ। मतलब जो शॉपकीपर है, शॉपकीपर बच्चे से कहता है, यहाँ पे वो बच्चा बता रहा है, ठीक है, थोड़ा कंफ्यूज मत होना आप। बच्चा कह रहा है, बच्चा बात कर रहा है कि जो जो शॉपकीपर है, शॉपकीपर ने मेरे ऊपर कुछ दया दिखाते हुए उसने कहा मुझसे कि मैं और खेल सकता हूँ, ठीक है, मैं और खेल सकता हूँ। Once more within twenty five paise और settle the settle the account then and there. I play again, I played again and the last twenty five paise also disappeared. फिर दोबारा से जब मतलब वो हर बार पचास पचास पैसे में खेल रहे थे, अब इस बार वो मतलब जो शॉपकीपर उसको अलाउ करता है कि तुम पच्चीस पैसे में, मतलब दयालुता दिखाते हुए पच्चीस पैसे में अलाउ करता है। वो फिर से खेलता है बच्चा, फिर से उसे डिसअपियर, मतलब वही मतलब और मतलब उसे संतुष्टि नहीं मिलती, एक तरीके से वही फ्री में चले जाते हैं, छोटी मोटी चीज़, ठीक है। नाइन्थ वाला क्या कहते हैं, people were looking at me, सारे के सारे लोग मुझे देख रहे थे। Some were laughing at my bad luck, सब और दूसरे लोग कुछ मेरे ऊपर हंस रहे थे। बट लेकिन नन शोड एनी सिंपैथी, लेकिन कोई भी, कोई मुझे, कोई भी मेरे प्रति क्या सिंपैथी नहीं दिखा रहा था। सिंपैथी दिखाना मतलब एक दयालुपना नहीं दिखा रहा था। सबके सब मुझे मेरा मजाक ही उड़ा रहे थे, मेरे पर हंस रहे थे। भैया and I went to the place where uncle had left us and wait for him to return. फिर मैं और भैया वापस चले गए उस जगह में जहाँ पर अंकल हमें छोड़ कर गए थे, और फिर हम लोग वेट कर रहे थे अंकल के वापस आने का। प्रेजेंटली ही केम, फिर वो आई थोड़ी देर बाद, फिर वो आ गए वहाँ पे। ही लुक्ड एट मी, उन्होंने मुझे देखा, एंड सैड और कहा, शहीद, तो उस बच्चे का क्या नाम है, शहीद, ठीक है। You look upset, तुम बड़े उदास नज़र आ रहे हो। What is the matter, क्या प्रॉब्लम है, क्या, क्या हुआ? वो पूछते हैं अंकल उससे, शहीद से, कि क्या हुआ शहीद, तुम बड़े अपसेट से नज़र आ रहे हो। फिर यहाँ पे I did not say anything, मैंने कुछ नहीं कहा। शहीद खुद अब खुद के बारे में बात कर रहे हैं, यहाँ पे आई आ रहा है तो मतलब वो खुद के बारे में बात कर रहा है कि मैंने अंकल से कुछ नहीं कहा। भैया told him what had happened, भैया ने उन्हें बताया सब कुछ जो जो हुआ था। Uncle was neither angry nor sad, जो अंकल थे ना तो वो गुस्सा ही थे ना ही वो दुखी थे। ही स्माइल्ड, वो हंसे, एंड पेटेड मी, मतलब मुझे थपथपाया। He took me to a shop, वो मुझे दुकान पर लेकर गए। And bought me, bought me मतलब मेरे लिए ख़रीदा, क्या ख़रीदा? Bought me a beautiful umbrella, मेरे लिए एक सुंदर सा छाता खरीद दिया। डिस बिस्किट्स, बिस्किट्स खरीदी, एंड स्वीट्स, मिठाइयाँ खरीदी, and some other little gift, और छोटे छोटे गिफ्ट भी खरीदे। देन फिर वी रिटर्न होम, फिर हम वापस घर आ गए। बैक होम, बैक मतलब वापस घर, बैक होम वापस घर आकर अंकल टोल्ड मी, अंकल ने मुझे बताया that the lucky shop man had made a fool of me, जो लकी शॉप के आदमी हैं उन्होंने मुझे बुद्धू बनाया। फिर अंकल मुझे बताते हैं, ठीक है, अंकल उस बच्चे को शहीद को बताते हैं कि जो शॉप वाला था उसने तुम्हें बुद्धू बनाया। नो अंकल आई सेड, मैंने कहा अंकल नहीं, नहीं अंकल ऐसा नहीं है, ऐसी कोई बात नहीं है। I was just my bad luck, मेरा मतलब वो शहीद बोलता है कि उसका बैड लक था, ठीक है, इसलिए वो नहीं जीत पाया। No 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 my boy said uncle, uncle कहते हैं कि नहीं बेटे ऐसी कोई बात नहीं है। It was neither good luck nor bad luck, इस तरीके का कोई गुड लक और बैड लक की चीज़ें नहीं होती। बट अंकल आई सेड, फिर वो जो बच्चा है कहता है लेकिन uncle I saw an old man getting a clock, लेकिन मैंने उस आदमी को देखा था। किस आदमी को? उस बूढ़े आदमी को देखा था जिसने क्लॉक जीती थी। एंड अ बॉय, उस लड़के को भी देखा था, गेटिंग टू और थ्री कॉस्टली थिंग्स, जिन्होंने दो और तीन बड़ी महँगी महँगी चीज़ें जीती थी। You don't know child फिर वो अंकल समझाते हुए कहते हैं कि बेटे आप नहीं जानते हो। They were all friends of the shopkeeper वे दोनों के दोनों, कौन थे? वे दोनों के दोनों शॉपकीपर के फ्रेंड्स थे। They they were playing trick to attempt you हाँ tempt you to try your luck वो क्या कर रहे थे? वो लालच दे रहे थे एक तरीके का। हाँ क्या लालच दे रहे थे? कि वो एक तरीके से लालच दे रहे थे कि भाई ये लोग खेल रहे हैं, इनका चीज़ें निकल रही है, मैं हम खेलेंगे, हमारे भी निकलेंगे। तो वो एक लालच, और वो दोनों के दोनों क्या शॉपकीपर के फ्रेंड थे, वो उसके कहने पर इस तरीके की चीज़ें लोगों को दिखाने के लिए कर रहे थे ताकि लोग भी आएँ और खेलें। समझ रहे हो? हाँ। दे वर ऑल फ्रेंड्स, ठीक है, सारे के सारे फ्रेंड्स थे। They were playing trick to attempt you, trick to tempt you to try your luck, अपना भाग्य वो करने के लिए, चेक करने के लिए वो ऐसा कर रहे थे कि तुम भी करो। They wanted your money and they got it. वो तुम्हारे पैसे चाहते थे कि भाई तुम्हारे पैसे उनके पास चले जाएं और वो पैसे उन्हें मिल गए। Now forget about it, अब आप सारी चीज़ें भूल जाओ। And don't let, don't tell anybody of your bad luck और your foolishness. और अब आ, आज के बाद क्या, आपके बाद आप अपनी जो ये बैड लक वैड लक वाली जो चीज़ थी उन्होंने बुद्धू बनाया, इसके बारे में, फुलिशनेस बुद्धू बनाने के बारे में, और ये बैड लक की जो चीज़ थी उसको अब किसी और से बातें ना करना, उस सबको अब भूल जाओ। तो ये चैप्टर इस तरीके से ख़त्म हो गया ये पूरा। तो आप क्या यहाँ पे देखो, आपने क्या इस चैप्टर से क्या सलाह दे रहे हैं, ये जो लकी ड्रॉ वाली चीज़ें होती हैं, लकी ड्रॉ मतलब शॉर्टकट वाली जो चीज़ें होती हैं, यहाँ पे यही कहता है कि कई बार क्या होता है कि आ, बच्चों को लगता है कि भाई ये इतना बड़ा काम है, कोई हमें छोटा सा छोटी सी चीज़ मिल जाए कि हम क्या करें, मतलब पूरा साल ना पढ़ें, एक महीने पढ़ लें या पेपर के एक दिन पहले पढ़ लें और बस हम एकदम एक्सपर्ट बन जाएं, है ना। लेकिन ऐसा नहीं होता। हाँ, तो अगर जो चीज़ें हैं मेहनत करते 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 चीज़ें मिलती हैं, समझ रहे हो। जब हम मेहनत करते रहते हैं, थोड़ी थोड़ी चीज़ें करते रहते हैं, तो हमें फिर वो जो हम अपने लक्ष्य तक पहुंच जाते हैं। हाँ, अच्छे से चीज़ें हम हम सीखते हैं चीज़ों को धीरे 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 थोड़ा थोड़ा करते हैं तो चीज़ें सीख जाते हैं। हाँ, शॉर्टकट किसी भी चीज़ का जो शॉर्टकट होता है ना, वो कहीं ना कहीं आ, अभी स्टार्टिंग में तो हमें बहुत अच्छा लगने लग जाता है, लेकिन फिर बाद में कहीं ना कहीं वो नुकसान ही देता है। हुँ? जैसे बहुत सारी चीज़ें होती हैं, बहुत सारे लोग होते हैं कि भाई अमीर बनने के शॉर्टकट रास्ते अपना अपना लेते हैं। वो मेहनत करने की बजाय कि भाई पढ़ लिख कर मेहनत करें या कुछ काम करें, उस काम के ज़रिए सही सही काम कर कर पैसे कमाने की बजाय वो शॉर्टकट कुछ गलत काम कर कर, गलत गलत चीज़ें कर कर पैसे कमाने का सोचने लग जाते हैं कि भाई ये इसमें तो बहुत पैसे मिल रहे हैं, शॉर्टकट अपनाएँ और पैसे जल्दी कमा रहे हैं, इसमें तो ज़्यादा पैसे मिल रहे हैं। लेकिन वो कहीं ना कहीं स्टार्टिंग में तो बहुत अच्छा लग रहा है, लेकिन लास्ट में कहीं ना कहीं, लास्ट में मतलब क्या, कुछ समय बाद वो कहीं ना कहीं हमें गलत राह पर मतलब गलत राह पर मतलब क्या गलत जगह ही खड़ा कर देता है, मतलब हमें कहीं ना कहीं वो गलत बना ही देता है। इसलिए हमें शॉर्टकट देखने की बजाय सीधे सीधे सही रास्ते पर चलते हुए चीज़ें करनी चाहिए। आई होप आपको सारी चीज़ें, आपको आपको सारी चीज़ें समझ में आ गई होंगी। अगर आपको थोड़ा बहुत अच्छा लगा हो तो आप आप चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं, शेयर कर सकते हैं, कमेंट कर सकते हैं। Okay, bye bye.